हिंद दोस्तों, welcome back to the new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने CSS की border प्रॉपर्टी के बारे में। तो यह वीडियो काफ़ी अच्छा होने वाला है और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो प्लीज़ अगर आप वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जो हमारा CSS की border प्रॉपर्टी है, इसको समझने से पहले इसकी डेफिनेशन को समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसकी डेफिनेशन क्या कहती है, चलिए इस पर बात करते हैं। The CSS border properties are used to specify the style, colour and size of the border of an element. यानी कि किसी भी टैग या किसी भी एचटीएमएल के एलिमेंट में अगर हम उसके border को डिफाइन करना चाहते हैं तो हम ऐसी सिचुएशन में CSS की border प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, जो हमें तीन बैरियर देती है, स्टाइल, विथ एंड कलर। तो ये रहा उसका एग्जाम्पल कि इस तरह से हम क्या है किसी भी टैग के चारों तरफ एक border क्रिएट कर सकते हैं। तो जो हमारी border प्रॉपर्टी होती है सी CSS में, तो border प्रॉपर्टी के अंतर्गत तीन प्रॉपर्टी आती हैं, border width, border style and border colour. तो ये हमारा जो border प्रॉपर्टी है फ्रेंड्स, तो border प्रॉपर्टी शॉर्ट हैंड होती है border width, border style and border colour का। तो अब बात करते हैं वन बाय वन कि किस तरह से हमारे border प्रॉपर्टी में इसकी स्टाइल की कौन-कौन से टाइप्स बताए जा सकते हैं और बताए गए हैं। तो ये इसकी सबसे पहले विथ होती है। विथ जो होती है border की मोटाई को रिप्रेजेंट करती है कि border कितना मोटा यानी कितना थिकनेस के ऊपर होना चाहिए। इसके बाद जो बॉर्डर विथ, इसकी वैल्यू जो जब भी आप देंगे तो आप इसकी वैल्यू पिक्सल में ही देंगे। पी एक्स यहाँ पिक्सल को रिप्रेजेंट कर सकता है, आप दो पिक्सल दे सकते हैं, फोर पिक्सल दे सकते हैं, वन पिक्सल दे सकते हैं। Most of the cases one pixel का ही border दिया जाता है, लेकिन आपकी अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग, अपनी कंडीशन के अकॉर्डिंग दस पिक्सल, ट्वेंटी पिक्सल, जितना भी पिक्सल का आपको border लगाना है आप लगा सकते हैं। यानी पिक्सल मतलब उसकी मोटाई को रिप्रेजेंट करता है। इसके बाद border स्टाइल जो हमारी सेकेंड border की प्रॉपर्टी है फ्रेंड्स, इसके अंतर्गत मल्टीपल वैल्यूज आती हैं, जैसे कि border style none, then border style dotted. Dotted में क्या होगा, डॉट डॉट में border आएगा। border style डैश्ड, डैश्ड में यानी डैश डैश में करके हमारा border आएगा। इसके बाद सॉलिड, सॉलिड मतलब स्ट्रेट लाइन में border आ जाएगा। डबल यानी हमारी डबल border यानी डबल लाइन में border हमारा बनेगा चारों तरफ से। इसके बाद ग्रोव जो सिक्स वैल्यू है, ridge, inset, outset and most of the cases hidden. Hidden क्या होता है, ये हमारे border को हिडन कर देता है, छुपा देता है। तो ये इसकी कुछ वैल्यू थी। अब बात करते हैं फ्रेंड्स हमारे border कलर की कि हम कलर किस तरह से दे सकते हैं border में।
तो बाई नेम दे सकते हैं कि यानी it's specify the colour name, for example red, या तो आप कलर नेम के रूप में दे सकते हैं, या तो आप आर जी बी नंबर दे सकते हैं, या उसका हेक्साडेसिमल कलर कोड दे सकते हैं। तो तीन तरह से आप जो है बॉर्डर में कलर को डिफाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं हमारे आर जी बी नंबर की, जो जो टू फिफ्टी फाइव यानी फिफ्टी फाइव से लास्ट होता है, यानी कि हमारा जीरो से लेकर के फिफ्टी फाइव तक होता है। तो ये टू फिफ्टी फाइव जो होता है ये इसका फुल होता है, यानी कि हमारा फुल कलर कह सकते हैं, जो कॉम्बिनेशन होता है रेड, ग्रीन और ब्लू का। वहीं हमारा हेक्साडेसिमल कलर कोड आप दे सकते हैं, कलर वैल्यू दे सकते हैं। ये ए से लेकर के एफ तक चलता है। तो चलिए बात करते हैं हमारे शॉर्ट हैंड की कि हमारे बॉर्डर प्रॉपर्टी का शॉर्ट हैंड क्या है। तो शॉर्ट हैंड कह सकते हैं दोस्तों एक तरीका है जिसमें आप border width, border style and border colour, जो सी एक बॉर्डर की तीन अलग-अलग प्रॉपर्टी हैं, तो इन अलग-अलग प्रॉपर्टी को अलग-अलग तरह से यूज ना करके अगर आप सिंगल लाइन में ही इसको यूज करना चाहें तो ऐसी सिचुएशन में आप यूज करेंगे बॉर्डर के शॉर्ट हैंड की। The C S S border is a short hand property use to set the border on an element, यानी कि ये बॉर्डर की तीनों प्रॉपर्टी का कॉम्बिनेशन है। जैसे कि सबसे पहले बॉर्डर लिखेंगे, उसके बाद बॉर्डर विथ इसकी वैल्यू देंगे पिक्सल में यानी टू पी एक्स। Then इसके बाद स्टाइल को डिफाइन करेंगे कि आप सॉलिड देना चाहेंगे, नन देना चाहेंगे, डैश देना चाहेंगे, ग्रोव देना चाहेंगे, इनसेट, आउटसेट। Then इसके बाद थोड़ा सा स्पेस देंगे और ब्लैक यानी कि जो इसकी कलर वैल्यू है, तो कलर में आप नाम दे सकते हैं, आर जी बी नंबर दे सकते हैं या हेक्साडेसिमल कलर कोड दे सकते हैं। तो I really hope friends कि आपको CSS की बॉर्डर प्रॉपर्टी के बारे में काफ़ी अच्छी और इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन मिली होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, एंड अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें friends. So thanks for watching this video again, thank you so much.